आज हम आपको Liver को ठीक रखने की homeopathic दवा के बारे में जानकारी दूंगा। यह Liver के लिए बहुत अच्छी दवा है। अगर Liver में किसी तरह का इन्फेक्शन या किसी तरह का Liver में डैमेज हो गया या आपका Liver सही से काम नहीं कर रहा है तो ये Liver के लिए बहुत अच्छा दवा है बताने जा रहा हूँ, जो आपके Liver को बिल्कुल ठीक कर देगा। यह homeopathic की बहुत ही कारगर और अच्छी दवा है। इस दवा का प्रयोग करके बहुत सारे लोग ठीक हुए हैं। तो ऐसे ही नॉलेजेबल video पाने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। डिजीज़ से संबंधित कोई जानकारी लेने हो तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। video को पूरा देखें। Namaskar dosto, homeopathic at home में आपका स्वागत है। मैं Avishekkumar. दोस्तों, आज हम आपको Liver को ठीक रखने की homeopathic दवा के बारे में जानकारी दूंगा, जिसको यूज करने के बाद आपका Liver बिल्कुल ठीक हो जाएगा। यह यह homeopathic दवा Liver के लिए बहुत ही कारगर और अच्छी है। एक बार आप लोग यूज करके ज़रूर देखें। दोस्तों, Liver शरीर का सबसे प्रमुख अंग होता है। इसका काम सिर्फ भोजन पचाने पचाना और उसके साथ साथ और भी बहुत इसका प्रमुख कार्य होता है। Liver हमारे शरीर के लिए बहुत आवश्यक अंग होता है, इसलिए इसको ठीक रखना बहुत ज़रूरी है। अगर ये डैमेज हो जाएगा तो शरीर में बहुत सारी बीमारियों का सामना करना पड़ेगा। दोस्तों, अब हम जानते हैं Liver ख़राब होने के क्या-क्या कारण हैं। तो सबसे पहला कारण है Liver ख़राब होने का ज़्यादा शराब का पीना। जो व्यक्ति ज़्यादा शराब पीता है उनका जल्दी Liver डैमेज हो जाता है। दूसरा कारण यह होता है जो व्यक्ति ज़्यादा तेल मसाला का प्रयोग करते हैं उसको भी Liver में डैमेज होने की संभावना होती है। तीसरा कारण अनुवांशिकता है। चौथा कारण Liver में किसी तरह का इन्फेक्शन होगी हो जाने के कारण Liver डैमेज हो सकता है। और अगला कारण होता है मोटापा। जिन व्यक्ति में मोटापा ज़्यादा होता है उनका भी Liver डैमेज होने की संभावना रहती है। तो इन सब कारणों से दोस्तों Liver डैमेज होने की संभावना बढ़ जाती है। दोस्तों, अगर आपको Liver में कोई प्रॉब्लम आ गया तो आपको क्या-क्या लक्षण नज़र आएंगे, चलिए हम वो जानते हैं। तो पहला आपको लक्षण आएगा, भूख नहीं लगेगा, खाना ठीक से नहीं पचेगा, इचिंग होगा त्वचा में, उल्टी और थकान महसूस होगा, और भी बहुत सारे लक्षण दिखेंगे, लेकिन ये सब लक्षण पहले दिखेंगे आपको। दोस्तों, Liver खराबी का पता हमें जांच के बाद ही पता चलता है। तो डॉक्टर अपने अनुसार Liver जांच करवाते हैं, जिससे वो Liver का पता चलता है कि Liver कितना डैमेज है। ज़्यादातर यह देखा गया है कि Liver खराबी होने का कारण ज़्यादा शराब पीना और ज़्यादा तेल मसाला का प्रयोग करने से Liver ज़्यादा ख़राब होता है। दोस्तों, इसलिए हमें Liver को ठीक रखना बहुत ज़रूरी है। अगर Liver को ठीक नहीं रखेंगे तो शरीर का फंक्शन ख़राब हो जाएगा, खाना ठीक से नहीं पचेगा और हमें ढेर सारी बीमारियों का सामना करना पड़ेगा। अब चलते हैं दवाई की ओर। तो हम बताते हैं homeopathic की पहली दवाई का नाम। तो पहली दवाई का नाम है Liv T syrup.
तो इसको यूज़ करने का तरीका जानते हैं। दो चम्मच दिन में तीन से चार बार खाना खाने के आधा घंटा पहले लेना है और बच्चों को इसका आधा मतलब एक चम्मच तीन से चार बार देना है तो लीवर के प्रॉब्लम में सुधार आएगा। दोस्तों, अगर ये दवाई से अगर लीवर ठीक नहीं होता है तो एक और दवाई का नाम बता रहे हैं, उस दवाई का नाम है kalmegh drop. दोस्तों, तो इसको यूज़ करने का तरीका है वन फोर्थ cup pani में दस से पंद्रह बूंद डालकर तीन से चार बार और बच्चों को वन फोर्थ cup pani में पाँच बूंद डालकर तीन से चार बार। तो दोस्तों, इन दोनों दवाई का प्रयोग करेंगे तो आपको कैसा भी लीवर में डैमेज हुआ हो तो वो ठीक कर देगा। तो ये दोनों दवा का प्रयोग करके आप लीवर को, ख़राब लीवर को ठीक कर सकते हैं। यह लीवर के लिए रामबाण दवा है, दोनों दवाएं homeopathy के, और इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। दोस्तों, अगर ये दोनों दवाई का प्रयोग कर रहे हैं तो दोनों दवाई के बीच में 10 से 15 मिनट का अंतर ज़रूर दें। पहला दवा लें, उसके बाद 10 से 15 मिनट के बाद ही आप दूसरे दवाई का प्रयोग करें, तो इससे ये होगा कि दवाई ज़्यादा फ़ायदा करेगी। ये दोनों दवाएँ आपके लीवर को ठीक कर देगी हमेशा के लिए। दोस्तों, ये दोनों दवाएं किसी चमत्कार से कम नहीं है। ये homeopathic की बहुत अच्छी दवाएं है, इसे एक बार यूज़ करके ज़रूर देखेंगे। दोस्तों, अगर आपके लीवर में कोई प्रॉब्लम आ गया या डैमेज हो गया है तो कुछ खान पान पे भी ध्यान देना चाहिए। तो क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, ये बता देते हैं। तेल मसाला का ज़्यादा प्रयोग नहीं करना चाहिए, शराब का प्रयोग नहीं करना चाहिए, फाइबर युक्त खाना खाना चाहिए, नारियल का पानी पीना चाहिए और सादा भोजन खाना चाहिए। जब तक आपका लीवर सही नहीं हो जाए तब तक आप खाना सादा खाना खाएंगे तो लीवर जल्दी से सही हो जाएगा और दवा भी सही ज़्यादा असर करेगी। तो इन सब बातों का ध्यान रखेंगे तो आपको जल्दी से आपका लीवर रिकवरी हो जाएगा। दोस्तों, आप दवा लेते समय कुछ ध्यान देने वाली बात होती है जो मैं बता रहा हूँ। तो दवा लेते समय हमेशा मुंह को साफ रखें, मुंह से किसी तरह का स्मेल नहीं आना चाहिए, जैसे लहसुन, प्याज, अदरक, पान, गुटखा, तंबाकू, ये सब का स्मेल नहीं आना चाहिए, तो आपको दवा ज़्यादा फायदा करेगी। तो इन सब बातों का ध्यान रखते हुए आप दवाई को प्रयोग करें। दोस्तों, एक बात और बताना चाहता हूँ कि अगर अंग्रेज़ी दवा खा खा के आप परेशान हो गए और उसका अंग्रेज़ी दवा का बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट होता है, तो इस homeopathic दवा का प्रयोग करके आप अपना लीवर को ठीक कर सकते हैं और इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर करें। यह वीडियो आपकी जानकारी के लिए बनाया गया है। दवा लेने से पहले एक बार आप नज़दीकी डॉक्टर से सलाह ज़रूर ले लें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।